नमस्कार फ्रेंड्स, ये है मेरे पास अंकुरित मेथी दाना। ये आप देख सकते हैं, मेथी दाना को मैंने अंकुरित किया है। इससे मैं बनाने वाली हूँ आज एक इंस्टेंट सब्जी। अब आप देख सकते हैं ये है मेरे पास साबुत मेथी दाना। तो मेथी दाना आप सभी जानते हैं कि हम अपने कुकिंग में मसाले के रूप में इसका इस्तेमाल करते हैं। मेथी दाना हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है और अंकुर निकाल के तो इसके बेनिफिट जो हैं डबल हो जाते हैं। मेथी दाना वात के रोगों के लिए बहुत अच्छा होता है, गैस के लिए बहुत अच्छा है, आर्थराइटिस, जॉइंट पेन और शुगर के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। तो ये हैं, मैंने मेथी दाना के अंकुर बना लिए हैं। अंकुर कैसे बनाए हैं वो मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। तो अभी हम बना लेते हैं इसकी सब्जी। अब मेरे पास ये सौ ग्राम के करीब अंकुरित मेथी दाना है और इसे बनाने के लिए मुझे तीन से चार दिन लग गए हैं, इतना बड़ा अंकुर अगर बनाना है। और ये है मेरे पास प्याज। तो प्याज मैंने एक बड़े साइज़ का हंड्रेड ग्राम के करीब, तकरीबन सौ ग्राम के करीब प्याज लिया है और एक हरी मिर्च। तो प्याज और हरी मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन इस सब्ज़ी में प्याज का बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, तो इसलिए प्याज थोड़ा ज़्यादा ही डालें। अब मैंने गैस ऑन कर लिया है, कढ़ाई गैस पर रख ली है और अब हम इसमें डालने वाले हैं वेजिटेबल ऑयल। तो आप जो भी आपके पास वेजिटेबल ऑयल हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं डाल रही हूँ ग्राउंड नट का ऑयल, तकरीबन एक चम्मच मैं अंदाजे से डाल रही हूँ। मैं इसे ज़्यादा तेल की आवश्यकता नहीं होती और मैं अपने कुकिंग में बहुत ही कम तेल इस्तेमाल करती हूँ। तो अब हमारा जो तेल है गर्म हो चुका है, तो इसे हम चेक कर लेते हैं गर्म हुआ है कि नहीं। अगर आप ठंडे तेल में जीरा डालते हैं तो वो उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता, अच्छे से उसकी फूलता नहीं है। तो अब मैंने एक जीरे का दाना डाल के चेक किया है कि हमारा तेल गर्म है या नहीं। तो अब हमारा जो तेल है गर्म हो चुका है। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच जीरा। अब आप देख सकते हैं साबुत जीरा डाला है मैंने, कितने अच्छे से खिला है और बहुत ही बढ़िया भीनी भीनी खुशबू भी दे रहा है। अब हमारा जीरा भुन के तैयार है। तो अब हम इसमें डाल लेते हैं जो हमने प्याज काट के रखे हैं, ये कटे हुए प्याज, और साथ में जो हरी मिर्च मैंने काटी है वो भी हम साथ ही ऐड कर लेंगे। और अब हम साथ ही अपने गैस का जो फ्लेम है वो हाई कर लेते हैं, क्योंकि प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, तो इसे हमने हल्के हल्के सौटे करना है। सौटे करने के लिए हमें अपनी गैस की फ्लेम को करना पड़ेगा हाई। तो मैंने अपनी गैस की फ्लेम हाई कर ली है और अब हम प्याज को जल्दी जल्दी हिलाते जाएंगे, क्योंकि आजकल प्याज में मॉइस्चर ज़्यादा होता है। हमें उस मॉइस्चर को ख़त्म करना है और इसे वैसे भी हमें हाफ कुक ही करना है। तो जब हल्का सा कलर चेंज करना शुरू कर देगा प्याज, फिर हम इसमें अपने मसाले और मेथी दाना के जो अंकुर बनाए हैं मैंने वो ऐड कर लूँगी। तो अब आप देख सकते हैं कि प्याज ने जो है अपना रंग बदलना शुरू कर दिया है। हमें इसे लाल नहीं करना है, बहुत ही हल्का सा, ये देखो हल्का सा कलर चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें डालने वाले हैं मसाले। तो मसालों में मैं बहुत ज़्यादा मसाले कोई ज़्यादा इसमें ऐड नहीं करती, क्योंकि हमें मेडिसिन की तरह काम करती है ये सब्ज़ी। ये देखिए, अब मैं डालती हूँ आधा टीस्पून हल्दी पाउडर। आप चाहें तो इसी के साथ ही रेड चिल्ली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं रेड चिल्ली नहीं ऐड कर रही हूँ। और एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर लीजिए। साथ ही मैं धनिया पाउडर गरम मसाला लास्ट में ऐड करूँगी। अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ अपने ये जो मैंने अंकुर बनाए हैं मेथी दाना के, ये देख सकते हैं आप कितने बढ़िया अंकुर बने हैं। तो इस अंकुर को तैयार करने में मुझे तीन से चार दिन लग गए हैं, क्योंकि मैंने इससे थोड़े बड़े बड़े अंकुर बनाए हैं। अब हमारी दो पत्तियाँ मेथी भी आ गई है तकरीबन इसमें। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मेथी दाना के अंकुर बनाने के लिए मैंने मेथी दाना को ओवरनाइट भिगोती हूँ, फिर जो पानी निकलेगा उसे हम पी लेते हैं। वो गैस्ट्रिक के लिए बहुत अच्छा है, हमारे पेट के लिए बहुत अच्छा है। और जो मेथी दाना बचता है उसके मैंने छलनी में डाल के और ऊपर से मैं मलमल के गीले कपड़े से ढक के रख देती हूँ, तो उससे हमारे ये अंकुर बन जाते हैं। फर्स्ट डे में हमारे थोड़ा छोटा अंकुर आएगा, फिर सेकंड डे में थोड़ा और बड़ा हो जाता है, थर्ड डे में तो ये बहुत ही बड़ा हो जाता है। तो हमें अपने जो छलनी में मेथी डाल के रखी है उसे रोज़ धोते रहना है। और अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं एक चम्मच नमक। तो अब हम इसे हिलाते जाएंगे और हमारी ये सब्ज़ी बहुत ही जल्दी तैयार होने वाली है। ये देख सकते हैं आप। अब हमें जो मेथी में भी मॉइस्चर होता है उस मॉइस्चर को निकाल लेंगे। ये देख सकते हैं। और अभी मैंने फिर से अपनी गैस की फ्लेम हाई कर ली है, क्योंकि इसका हमें मॉइस्चर सुखाना है, इसे हमने कुक नहीं करना है ज़्यादा। तो उससे हमारा जो है इसका वो हाफ कुक करना है, तो क्रंची क्रंची सा टेस्ट बहुत बढ़िया आता है, बहुत अच्छा लगता है जब हम इसे रोटी के साथ खाते हैं। आप रोटी, चावल या पराठा किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। और अब फ्रेंड्स मैंने इसमें ऐड किया है mango powder, dry mango powder, अमचूर।
तो इससे हमारा जो इसमें हल्का सा कसैलापन होगा तो वो भी दूर हो जाएगा और जो हमारी सब्जी का जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया टैंगी टैंगी सा टेस्ट आएगा। तो इससे इसमें टेस्ट डेवलप हो जाएगा और जो कड़वाहट या कसैलापन होता है वो बिल्कुल भी नहीं रहेगा। तो अब हमारी सब्जी तैयार है। तो आप चाहें इसे रोटी, परांठा या इवन लंच में राइस के साथ दाल चावल और इस सब्ज़ी को इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही बड़ी टेस्टी बनती है। तो आप इस सब्ज़ी को ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि आपने बनाया और कैसा बना। साथ ही मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मैं आपको आने वाले टाइम में ऐसी बढ़िया बड़ी इंस्टेंट और टेस्टी टेस्टी रेसिपी शेयर करती रहूं। तो तैयार है हमारी सब्ज़ी। अब हमने गैस की फ्लेम को कर देना है बंद और ये मैं ऐड कर रही हूँ अब इसमें अपना एंड में गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला पाउडर मेरा घर का ही बना होता है, तो अब इसे मैं ढक दूँगी ताकि इसका जो गरम मसाले का अरोमा है बाहर ना जाए और सब्ज़ी हमारी तैयार है। साथ ही हम अपने गैस का फ्लेम भी कर लेते हैं बंद। और वो अब हमारा जो है मैं इसमें ढक्कन लगा रही हूँ, तो इसमें स्टीम से ही ये हल्की हल्की कुक हो जाएगी और अब हमारी जो सब्ज़ी है सर्व करने के लिए तैयार है।